आपने महा भारत में तो जरूर सुना होगा कि द्रोपती के पांचपती थे लेकिन पांचपती थे क्यूं इसका वास्तवी कारण है कहते हैं कि द्रोपती बहुत ज़्यादा गुणी थी बहुत ज़्यादा शक्ति साली भी थी एक पहली महिला थी जिन्नोंने आवाज उठाई थी किसी के खिलाब द्रोपती के सोंदर के बारे में गुड़ों के बारे में तो हम बहुत जादा जानते ही हैं क्योंकि महाभार के कावे में सब कुछ द्रोपती के बारे में लिखा हुआ है लेकिन कुछ ऐसी बाते हैं जैसे कि द्रोपती के पांचपती क्यों थे उनके बास्तवी क्या कारण थे तो जानिए इस वीडियो के दोरान के द्रोपती के पांचपती के बास्तवी कारण क्या थे नमबर एक, द्रोपती पिष्टे जनम में तपस्वी की बेटी थी, जिस कारण से उनका विभा नहीं हो रहा था, विभा में बहुत ज़्यादा परिशानी आ रही थी, तपस्वी ने बहुत ज़्यादा प्रेद्नी के लेकिन उनका विभा नहीं हुआ, फिर उन्होंने पांच गुण आउने जरूरी है, नमबर दो, ड्रोपती ने अपने पती में पांच गुण मागे, पहला वे कर्दवे पराणे हो, तूसरा वे सूर हो, तीसरा विभने में आकरशक हो, चौथा वे बुद्धी मान हो, और पांच वा वे तयालू भी हो, और प्यार करने पाल योग से शादी करेंगी, और वह अगले जनम है, द्रोपती के रूप में, द्रोपत के यहां जनम लिया, और उनका विभा निश्चित था कि वह पांच पैत्यों की ही पत्नी बनेगी, नमबर पांच, जब द्रोपती बढ़ी हो गई, तो द्रोपती के स्वेंबर में, उनक के साथ हुआ, क्योंकि अरजुन ने तीर निशाने पर लगाया, इसी दोरान जब वह द्रोपती को लेकर गई, तो कुंती ने बिना देखे, तिहान में मगन थी, उन्होंने कहा, देखो मा मैं कुछ लेकर आया हूँ, उन्होंने सोचा कि कोई सामान होगा, तो उन्होंने कह कि आपस में भायों बाट लो, तो इसलिए कहते हैं कि द्रोपती के पांचपती हो गए, क्योंकि पांचों के साथ वह बढ़ गई, वह कारण जिस कारण से द्रोपती के पांचपती बने, मेरी वीडियो को लाइट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले,